Hello दोस्तों, कैसे आप सब लोग और PendulumEdu पे आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे daily current affairs nineteen September दो हज़ार बीस के। तो जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए नोटिफिकेशन के लिए। साथ ही आप हमें हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे स्टडी मटेरियल अवेलेबल है आपके लिए। और daily current affairs पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। जो भी प्रिपरेशन कर रहा है जीके के लिए उसको पता है कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। हर एग्जाम में लगभग current affairs से क्वेश्चन आते ही आते हैं और क्योंकि पैटर्न काफ़ी सालों से चेंज हो गया है तो current affairs पे काफ़ी फोकस रहता है। तो यूं ही हमारे साथ जुड़े रहिए, current affairs जो है रोज़ाना पढ़ते रहिए। देखते हैं आज की क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। First is Minister for Food Processing Industries Harsimrat Kaur Badal ने रिजाइन कर दिया है in protest of three farm bills introduced by the centre. तो सेंटर ने क्या किया था, तीन जो फार्म बिल है उनको इंट्रोड्यूस किया, जिसके चलते प्रोटेस्ट के उसको प्रोटेस्ट करने के लिए जो Minister for Food Processing Industries हैं हरसिमरत कौर बादल, उन्होंने रिजाइन कर दिया। ये तीन बिल कौन से हैं? Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Bill two thousand twenty, कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक दो हज़ार बीस, Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Services Bill दो हज़ार बीस, कृषक सशक्तिकरण व संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक दो हज़ार बीस और एसेंशियल कमोडिटीज अमेंडमेंट बिल दो हज़ार बीस, आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक दो हज़ार बीस। जो लास्ट वाला है ये जो है पार्लियामेंट से पास हो चुका है और जो शुरू के दो हैं ये लोकसभा से पास हो चुके हैं डिस्पाइट this protest. जो हरसिमरत कौर बादल हैं वो शिरोमणि अकाली दल से हैं और जो शिरोमणि अकाली दल है बीजेपी का ओल्डेस्ट अलाय है। और ये जो बिल है इनके अगेंस्ट ऑलरेडी जो पंजाब है, हरियाणा, तेलंगाना, राजस्थान और बाकी स्टेट्स में प्रोटेस्ट चल रहा है, काफ़ी पिछले हफ्तों से चल रहा है इन बिल्स के अगेंस्ट, लेकिन उसके बावजूद इन बिल्स को पास कर दिया गया। गवर्नमेंट का कहना है कि ये जो बिल्स हैं ये गान जो फार्मर्स हैं उनको गवर्नमेंट कंट्रोल्ड मार्केट से जो है फ्री कर देंगे कि गवर्नमेंट अभी जो भी प्राइस है वो तय करती है, मार्केट में क्या होना है ये गवर्नमेंट तय करती है, तो उस चीज़ से फार्मर्स को ये फ्री कर देंगे बिल और वो आराम से किसी भी प्राइवेट पार्टी के साथ एग्रीमेंट कर सकते हैं बेटर प्राइसिंग के लिए। ठीक है, तो ये जो चीज़ है ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following has resigned in protest of three bills introduced recently by the centre. हाल ही में केंद्र द्वारा पेश किए गए तीन बिलों के विरोध में निम्नलिखित में से किसने इस्तीफा दिया है? Chief minister of Punjab, Punjab के मुख्यमंत्री, Minister for Agriculture and Farmers Welfare, कृषि और किसान कल्याण मंत्री, Minister for Food Processing Industries, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री and Chief Minister of Haryana, Haryana के मुख्यमंत्री। तो क्या होगा इसका सही आंसर, जल्दी से कमेंट करके बताइए। The correct answer will be option C, that is Minister for Food Processing Industries Harsimrat Kaur Badal.
Next is Prime Minister dedicates Kosi rail mega bridge to the nation. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोसी रेल महासेतु जो मेगा ब्रिज है उसको राष्ट्र को समर्पित किया। इसके साथ साथ उन्होंने बिहार के भले के लिए जो बारह रेल परियोजनाएं हैं उनका भी उद्घाटन किया। ये जो बारह परियोजनाएं हैं इसमें एक न्यू रेल ब्रिज है क्यूल रिवर पे, उसके बाद दो नई रेलवे लाइन्स हैं, फाइव इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोजेक्ट है, एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव शेड है बरौनी में और एक थर्ड लाइन प्रोजेक्ट है बिटवीन बार बख्तियारपुर। ठीक है, तो ये कुछ जो है प्रोजेक्ट थे जो लॉन्च किए गए थे प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। इंपॉर्टेंट इसमें कोसी रेल महासेतु था। जो ये कोसी रेल महासेतु है ये one point nine kilometre long bridge है, एक पॉइंट नौ किलोमीटर लंबा एक पुल है ये, जिसको पाँच सौ सोलह करोड़ की लागत से जो है पूरा किया गया है। And this bridge will reduce the rail distance between Nirmali and Saraigarh from two ninety eight kilometre to just twenty two kilometre. तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट है ये ब्रिज के ये दो प्लेसेस जो रेल डिस्टेंस है निर्माली और सरायगढ़ के बीच में जो दो सौ अट्ठानवे किलोमीटर का है उसको सिर्फ बाईस किलोमीटर के डिस्टेंस में बदल देगा। कोसी मेगा ब्रिज प्रोजेक्ट इसको अप्रूव किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा दो हज़ार तीन चार में और ये ब्रिज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्ट्रैटेजिक लोकेशन है इसकी along the Indo Nepal border, क्योंकि ये मिथिला और कोसी रीजन को कनेक्ट करता हुआ ब्रिज है। साथ ही ये जो रेल लिंक है इस रीजन में, इससे पहले जो बनाई गई थी वो काफ़ी ज़्यादा बाढ़ की वजह से और जो इंडिया नेपाल का जो अर्थक्वेक आया था नाइनटीन थर्टी फोर का, उसके कारण ये जो है रेल लिंक जो पूरा है बह गया था। एंड उसके बाद कोसी रिवर क्योंकि अपना रास्ता बदलती रहती है, अपना कोर्स चेंज करती रहती है, मेंडर करती रहती है, तो इसकी वजह से रेल लिंक यहाँ पर काफ़ी टाइम से रिस्टोर नहीं किया गया था, इसलिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि कोसी मेगा रेल ब्रिज जो है वो किसने इनॉग्रेट किया है, तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया है। कहाँ पर लोकेटेड है? ये बिहार में लोकेटेड है। एंड ये किस किस को कनेक्ट करेगा? ये जो है मिथिला और कोसी रीजन को कनेक्ट करेगा। क्वेश्चन देख लेते हैं। P M Modi will dedicate Kosi rail Mahasetu mega bridge to the nation. Kosi rail Mahasetu will reduce the distance between dash. P M Modi द्वारा कोसी रेल महासेतु मेगा ब्रिज को राष्ट्र को समर्पित किया गया। कोसी रेल महासेतु किसके बीच की दूरी को कम करेगा? Nirmali and Darbhanga, Nirmali and Saraigarh, Nirmali and Sakri, Nirmali and Jhanjharpur. क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। The correct answer is option B, that is Nirmali and Saraigarh के बीच का जो डिस्टेंस है उसको ये कोसी रेल महासेतु कम करेगा। Next is second Utkrisht Sansthan Vishwakarma award was conferred to the institutions under A I C T on Vishwakarma Diwas. तो द्वितीय उत्कृष्ट संस्थान विश्वकर्मा पुरस्कार को विश्वकर्मा दिवस पर ए आई सी टी के तहत संस्थानों को प्रदान किया गया।
ये जो अवार्ड है ये किसने प्रेजेंट किया? जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है रमेश पोखरियाल निशंक ने चौंतीस सेलेक्टेड इंस्टीट्यूशंस को चौदह कैटेगरी में अवार्ड प्रेजेंट किया। इसमें जो ओवरऑल कैटेगरी में जिस कॉलेज ने टॉप किया है वो है कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे, और उसके बाद है जो military college of electronics and mechanical engineering है उसने इसको फॉलो किया है। थीम दो हज़ार बीस अवार्ड की थी इंडिया फाइट्स कोरोना, ठीक है। उसके बाद हम बात करें उत्कृष्ट संस्थान विश्वकर्मा अवार्ड की, तो ये एक कैटेगरी है ए आई सी टी विश्वकर्मा अवार्ड की, जिसको एनुअली प्रेजेंट किया जाता है ए आई सी टी के द्वारा सिंस टू थाउजेंड नाइनटीन, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस से किया जाता है, इसीलिए इस बार का जो दो हज़ार बीस का अवार्ड है ये दो हज़ार मतलब सेकेंड अवार्ड है दो हज़ार बीस वाला। And this aims to recognize and honor the A I C T E approved technical institutions for their significant contribution to the growth and development of the society. तो इन पुरस्कारों का उद्देश्य ए आई सी टी से मान्यता प्राप्त संस्थानों को उनके विशिष्ट कार्य क्षेत्र में उनको सम्मान देना है, ताकि वे समाज के विकास और उत्थान में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए हमेशा प्रोत्साहित रहें। ए आई सी टी क्या है इसके बारे में हमने पहले भी पढ़ा था। एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, एक वैधानिक निकाय है जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा बनी नाइनटीन फोर्टी फाइव में। और जो विश्वकर्मा दिवस है ये जो है जो डिवाइन आर्किटेक्ट है, हिंदू भगवान है, एक दिव्य वास्तुकार जिसको कहते हैं विश्वकर्मा, उनके लिए समर्पित है ये दिन। और इसको कन्या संक्रांति के दिन जो है, जो हिंदू कैलेंडर में दिया होता है, ये तब मनाया जाता है। और इस दिन जो भी लोग हैं, जो भी अपने औजार हैं, उनकी पूजा करते हैं विश्वकर्मा दिवस पर। चलिए हम लोग इससे जुड़ा प्रश्न देख लेते हैं। Which of the following has recently topped the second Utkrisht Sansthan Vishwakarma award in the overall category? हाल ही में निम्नलिखित में से किसने समग्र श्रेणी में द्वितीय उत्कृष्ट संस्थान विश्वकर्मा पुरस्कार में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? College of Engineering Pune, Military College of Electronics and Mechanical Engineering, Indian Institute of Technology Delhi and Indian Institute of Technology Kanpur. तो क्या होगा इसका सही answer? The correct answer is option A, that is College of Engineering Pune ने ओवरऑल कैटेगरी में टॉप किया है। उसके बाद Military College of Electronics and Mechanical Engineering का नंबर है। The tenth meeting of BRICS High Representatives on National Security, it was held via video conferencing. राष्ट्रीय सुरक्षा पर ब्रिक्स के उच्च प्रतिनिधियों की दसवीं बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो है आयोजित की गई। इस मीटिंग को किसने चेयर किया? रशिया ने, क्योंकि रशिया अभी करंट चेयर है ब्रिक्स और एस सी ओ का, यानी कि शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का। The National Security Advisor of the five nations, they discussed upon the matters related to strengthening political security and cooperation. तो पांचों देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों ने राजनीतिक सुरक्षा और सहयोग को मजबूत करने से संबंधित मामलों पर चर्चा की। और क्योंकि अभी जो भारत और चीन के बीच में जो मुद्दा चल रहा था, जो झड़प हुई थी और उसको दोनों साइड में जो शांति बनाने के लिए जो भी वार्तालाप की जा रही है उसको इस मीटिंग में डिस्कस नहीं किया गया, क्योंकि चाइना और इंडिया दोनों का यही मानना था कि ये जो है एक बायलेटरल मैटर है और उनको इसको दोनों कंट्री जो है मिलके सुलझाना चाहेंगी without any interference from the third party. India के जो एन एस ए हैं, national security adviser Ajit Doval, उन्होंने पार्टिसिपेट किया इस मीटिंग में। इंडिया, रशिया और चाइना की हम बात करें तो ये ब्रिक्स के भी मेंबर्स हैं, एस सी ओ के भी मेंबर्स हैं और रशिया इंडिया चाइना ग्रुपिंग के भी मेंबर्स हैं और ये कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं डेवलपमेंट का। अगर ये एक साथ आते हैं तो ये काफ़ी जो है डेवलपमेंट हो सकता है रीजन वाइज एंड ग्लोबली भी। ब्रिक्स की हम बात करें तो it is the grouping of five emerging economies including Brazil, Russia, India, China and South Africa. तो ब्रिक्स जो है ये एक्रोनियम है पांच इमर्जिंग इकोनॉमीज का, जिसमें ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका शामिल हैं। इसको जो ब्रिक एक्रोनियम था इसको कॉइन किया था जिम ओ नील ने, जो गोल्डमैन सैक्स में काम करते हैं, जो दो हज़ार एक में उन्होंने ये जो एक्रोनियम दिया था ब्रिक का। ये दो हज़ार नौ में बनी थी। उसके बाद दो हज़ार दस में जब साउथ अफ्रीका ने इसको ज्वाइन कर लिया तो ये ब्रिक्स बन गया। और इसका एक्रोनियम को कॉइन करने का जो है पर्पज़ यही था कि इन ये जो देश हैं, ये जो चार देश हैं, इनमें काफ़ी पोटेंशियल है कि ये जो है डेवलपमेंट को प्रमोट कर सकते हैं रीजन में, तो इसीलिए ये कॉइन किया गया था टर्म। जो मेंबर कंट्रीज हैं ब्रिक्स की, वो मेंबर जी ट्वेंटी के भी मेंबर्स हैं। एंड जो थर्टीन ब्रिक्स समिट है उसको कौन होस्ट करेगा? उसको इंडिया होस्ट करेगा। नेक्स्ट is question देख लेते हैं, which of the following countries has chaired the tenth meeting of BRICS high representatives on national security. निम्नलिखित में से किस देश ने राष्ट्रीय सुरक्षा पर ब्रिक्स के उच्च प्रतिनिधियों की दसवीं बैठक की अध्यक्षता की है? India, Russia, China and Brazil. तो क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए किसने अध्यक्षता की। The correct answer is option B, that is Russia. Next is new integrated terminal building is being constructed at Veer Savarkar International Airport in Port Blair. तो जो पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट है, जिसको वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कहा जाता है, उसमें एक नई एकीकृत टर्मिनल भवन का निर्माण किया जा रहा है और एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने काम को शुरू भी कर दिया है after considering the passenger traffic. और ये जो डिज़ाइन है टर्मिनल का, ये शेल शेप होगा और जो कि सी एंड आइलैंड्स को डिपिक्ट करेगा। जो टर्मिनल है इसमें पूरा फुल्ली जो है नेचुरल लाइट की जो है इसमें इस तरह से बनाया जाएगा इसको कि जो पूरी नेचुरल लाइट है वो रूफ के थ्रू जो है वो आए पूरा टर्मिनल पे। Over sixty five percent of work for terminal building has been completed. पैंसठ प्रतिशत जो कार्य है वो कंप्लीट हो चुका है और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगले साल के मिड तक इसका जो पूरा काम है वो हो जाएगा। बात करें हम एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की या फिर भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण की, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंतर्गत आता है और इसकी जो हेडक्वार्टर्स है वो नई दिल्ली में लोकेटेड है, मुख्यालय नई दिल्ली में है। करंट चेयरमैन इसके अरविंद सिंह है और ये एक वैधानिक निकाय है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये इस्टेब्लिश हुई थी एक अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी फाइव में और इसका जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है इसकी वो है कंस्ट्रक्शन करना, अपग्रेड करना, मेंटेन करना और मैनेज करना सिविल एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर को। ठीक है, तो सिविल एविएशन से रिलेटेड जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कंस्ट्रक्ट कराना, उसको अपग्रेड कराना, मेंटेन करना, उसको मैनेज करना जिम्मेदारी किसकी है? एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की है। यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हैं ये कंस्ट्रक्शन अंडर कंस्ट्रक्शन है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। Airports Authority of India has started the work for constructing the new integrated terminal building at which of the following airports? भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे पर न्यू इंटीग्रेटेड टर्मिनल बिल्डिंग के निर्माण के लिए कार्य शुरू किया है? Jammu airport, Itanagar airport, Raigarh airport and Port Blair airport. Guys जल्दी से कमेंट करके बताइए, keep commenting the correct answer. कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। The correct answer will be option D, that is Port Blair Airport. Next is new guidelines have been issued by the Ministry of M S M E to support pottery and beekeeping, and also इसमें कहा गया है कि पचास करोड़ जो है वो beekeeping honey clusters को provide किए जाएंगे under the Sfurti scheme. Ministry has announced new guidelines for two beneficiary oriented employment self employment schemes which include pottery and beekeeping activity. तो जो स्कीम है पॉटरी एक्टिविटी के लिए उसमें जो गवर्नमेंट है वो पॉटरी व्हील, क्ले ब्लंगर और ग्रैनुलेटर जो है वो प्रोवाइड करेंगे, इस तरह के जो सामान है। और उसके साथ साथ अलग अलग टाइप की ट्रेनिंग दी जाएगी आर्टिजन्स को, जैसे कि व्हील पॉटरी ट्रेनिंग जो है वो दी जाएगी ट्रेडिशनल पॉटरी आर्टिजन्स को सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में। Then press pottery training दी जाएगी जो पॉटरी और नॉन पॉटरी आर्टिजन्स हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप में उनको। Then jigger jolly training programme दिया जाएगा pottery as well as non pottery artisans in self help groups को। इसके साथ साथ जो ट्रेडिशनल और other non traditional pottery artisans हैं उनके लिए जो स्कीम है, ये जो स्कीम है ये उनको भी बेनिफिट करेगी जो रूरल अनएम्प्लॉयमेंट यूथ हैं या फिर जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं। ठीक है, स्फूर्ति स्कीम की हम बात करें तो इसके अंतर्गत fifty thousand sorry fifty crore जो दिए जाएंगे वो दिए जाएंगे क्लस्टर्स को स्टैब्लिश करने के लिए terracotta, red clay pottery with new innovative value added products to build pottery to crockery और टाइल मेकिंग कैपेबिलिटीज। तो अलग अलग चीज़ों के लिए यहाँ पर जो है पैसे दिए जाएंगे।
और जो बी कीपिंग एक्टिविटीज़ है उसकी स्कीम में क्या होगा, government bee boxes, tool kits और बी कीपिंग ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगी। जो बी बॉक्सेस हैं विद बी कॉलोनीज भी दिए जाएंगे माइग्रेंट वर्कर्स को इन प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार अभियान डिस्ट्रिक्ट्स। ठीक है, तो जितने भी माइग्रेंट वर्कर्स थे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण कल्याण रोजगार अभियान डिस्ट्रिक्ट में, तो उनको जो है अलग अलग तरह के बी बॉक्सेस, टूल किट्स और ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, तो बेसिकली मोटी मोटी बात ये है कि जो भी बी कीपिंग है या फिर पॉटरी के लिए जो स्कीम है उसमें डिफरेंट इक्विपमेंट्स जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, साथ ही साथ जो ट्रेनिंग है वो भी प्रोवाइड की जाएगी। स्फूर्ति स्कीम की हम बात करें, it is scheme for fund for regeneration of traditional industries scheme. इसकी जो शुरुआत है वो एक अगस्त दो हज़ार चौदह से हुई थी and it is under the ministry of M S M Es for promoting cluster development. तो क्लस्टर डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमईज के द्वारा इस स्कीम को लागू किया जा रहा है। तो अगर कहीं भी आप स्फूर्ति स्कीम देखते हैं तो आपको मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई आना चाहिए दिमाग में। चलिए हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। In which year did the Ministry of M S M E start the Sfurti scheme? किस वर्ष एमएसएमई मंत्रालय ने स्फूर्ति योजना शुरू की है? two thousand eleven, two thousand fourteen, two thousand eighteen and two thousand nineteen. जल्दी से कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका सही answer. The correct answer will be option B, that is two thousand fourteen. Next is Ashok Gasti, जो कि बीजेपी के राज्यसभा मेंबर थे, वो उनका हाल ही में निधन हो गया कोविड नाइन्टीन के कारण। वो रायचूर कर्नाटका से थे और उन्होंने अभी राज्यसभा के मेंबर के रूप में बाईस जुलाई को जो है ओथ ग्रहण की। उनको कोविड नाइन्टीन निमोनिया डायग्नोस किया गया और उसके बाद उनका मल्टीपल ऑर्गन फेलियर के कारण उनकी मृत्यु हो गई। यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हैं ये अशोक गस्ती हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं। B J P Rajya Sabha member Ashok Gasti who recently passed away due to COVID nineteen was from which state? Bhajpa Rajya Sabha सदस्य अशोक गस्ती जिनका हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया, निम्नलिखित में से किस राज्य से थे? कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र एंड केरला। जल्दी से कमेंट करके बताइए सही answer. The correct answer is option A, that is Karnataka. तो वो रायचूर कर्नाटका से थे। Next is NASA and N O A A, that is National Oceanic and Atmospheric Administration. उन्होंने सोलर साइकिल पच्चीस के स्टार्ट होने का जो है एक स्टेटमेंट जारी किया है। उनके हिसाब से जो सोलर साइकिल पच्चीस है वो शुरू हो चुकी है। सोलर साइकिल मतलब कि एक ऐसा टाइम जो ग्यारह वर्ष की अवधि होती है जिसमें सोलर की जो एक्टिविटी है, जो सौर गतिविधि है, वो सौर अधिकतम और यानी कि सौर मैक्सिमा और सौर मिनिमा के बीच में जो है ये चलती है, बदलती है। A new solar cycle starts when the sun reaches solar minima. तो नई साइकिल स्टार्ट होती है जब सन जो है वो सोलर मिनिमा पे पहुंचता है। ठीक है, तो अगर मुझे कंफर्म करना है कि सोलर मिनिमा पे कब पहुंचे सन, तो उसके लिए छः से आठ महीने का डेटा चाहिए, तब ये पुष्टि हो पाती है। सोलर साइकिल के दौरान क्या होता है, नंबर ऑफ सन स्पॉट्स जो है फोटोस्फीयर में वो या तो बढ़ते हैं या फिर घटते हैं। ठीक है, फोटोस्फीयर यानी कि सन के सरफेस पे जो भी सन स्पॉट्स होते हैं उनकी संख्या या तो बढ़ जाती है या फिर घट जाती है। तो सोलर मैक्सिमम नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि मैक्सिमा है तो मतलब यहाँ पर सोलर मैक्सिमा के दौरान जो नंबर ऑफ सन स्पॉट्स हैं वो सबसे ज़्यादा होते हैं। वहीं सोलर मिनिमा में जो नंबर ऑफ सन स्पॉट्स हैं वो सबसे कम होते हैं। नासा और जो एन ओ ए इसके नेतृत्व वाले सौर चक्र भविष्यवाणी पैनल में सौर भौतिक विज्ञानी एक दशक में एक बार एक आम सहमति बयान जारी करते हैं और सौर चक्रों के बारे में भविष्यवाणियां करते हैं। तो बेसिकली जो नासा है और जो एन ओ ए ए है ये जो है प्रेडिक्ट करते हैं कि कब जो है सोलर साइकिल जो है चल रही है, कौन सी चल रही है और आगे कौन सी चलने वाली है, इस तरह से। यहाँ फोटो में आप देख सकते हैं ये सोलर मिनिमा है, ये सोलर मैक्सिमा है। Solar twenty four cycle was started in December two thousand eight and it completed in December two thousand nineteen. तो ये ग्यारह साल का जो इसमें समय है तो उसमें सोलर साइकिल ट्वेंटी फोर दो हज़ार आठ में शुरू हुई थी और दो हज़ार उन्नीस में कंप्लीट हो गई और अब जो है जो सोलर साइकिल ट्वेंटी फाइव है वो शुरू हो चुकी है। सन स्पॉट्स क्या होते हैं, इसको सौर कलंक भी कहते हैं। तो ये स्मॉल डार्क और कूलर एरियाज होते हैं। ठीक है, जैसे क्या होता है सन की जो बेसिकली सरफेस होता है वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन कुछ रीजन्स ऐसे होते हैं, कुछ पैचेस ऐसे होते हैं जो डार्क कलर के होते हैं और जो है वो कूल एरियाज होते हैं। ठीक है, मतलब वहाँ पे कंपैरेटिवली कम टेम्परेचर होता है और वहाँ पे स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फोर्सेस होते हैं। जब सन एक्टिव होता है तो नंबर ऑफ स्पॉट्स सबसे ज़्यादा होते हैं और जब सन कम एक्टिव होता है तो number of spots sun spots जो होते हैं वो सबसे कम होते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग आगे चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। NASA and N O A have recently announced the start of solar cycle twenty-five. The term solar cycle refers to a period of how many years? NASA और N O A A ने हाल ही में सौर चक्र पच्चीस की शुरुआत की घोषणा की है। सौर चक्र शब्द कितने वर्ष की अवधि को दर्शाता है? Five, eight, eleven and eighteen. तो जल्दी से कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। कमेंट करते रहिए सही answer. The correct answer will be option C, that is eleven years की अवधि होती है सोलर साइकिल की। Next is Chief Minister of Himachal Pradesh inaugurated Swachhata Cafe. तो जो हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर, उन्होंने नालागढ़ सोलन डिस्ट्रिक्ट में स्वच्छता कैफे इनॉग्रेट किया on the occasion of seventieth birthday of Prime Minister Narendra Modi. ये जो कैफे है इसको लक्ष्मी और Durga women self help group operate कर रहे हैं और इसमें ट्रेडिशनल खाना जो है वो सर्व किया जाएगा।
इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि स्वच्छता पार्क जो है वो कुफरी जो शिमला डिस्ट्रिक्ट में है वहाँ पर खोला जा रहा है। हिमाचल प्रदेश की हम बात करें तो ये नॉर्थ इंडियन स्टेट है जो कि वेस्टर्न हिमालयाज में लोकेटेड है, पश्चिम हिमालय में स्थित है। इसकी जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो शिमला है और शीतकालीन धर्मशाला है। करंट गवर्नर यहाँ पर कौन है? बंदारू दत्तात्रेय है और चीफ मिनिस्टर कौन है? जयराम ठाकुर है। इसमें चार लोकसभा सीटें हैं और तीन राज्यसभा सीटें हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं। Chief minister of which of the following states has inaugurated Swachhata cafe at the seventieth birthday of Prime Minister Modi? P M Modi के सत्तरवें जन्मदिन पर निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्वच्छता कैफे का उद्घाटन किया है? हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड एंड उत्तर प्रदेश। तो क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। The correct answer will be option A, that is Himachal Pradesh. Next is U S envoy to U N has met a top official from Taiwan, an island country that is not a member of United Nations. तो संयुक्त राष्ट्र में अमेरिका के जो दूत हैं उन्होंने ताइवान जो संयुक्त राष्ट्र का सदस्य नहीं है उसके एक शीर्ष अधिकारी से मुलाकात की। And U S under the U S President Donald Trump is supporting Taiwan, an island that is claimed by China as its territory. तो ताइवान को चाइना जो है क्लेम करता है कि उसका उसकी टेरिटरी का हिस्सा है और U S is also supporting the inclusion of Taiwan in international organizations like W H O and I C A O. तो यू एस जो है वो ताइवान को सपोर्ट कर रहा है, यहाँ तक कि वो ये भी चाहता है कि World Health Organization, I C A O जैसी ऑर्गेनाइजेशन में उसको इंक्लूड किया जाना चाहिए। एंड ये जो मीटिंग हुई है यू एस एनवॉय की, ये जो है जो भी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने वाले हैं यू एस के फिफ्टी नाइन्थ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, उससे पहले जो है शेड्यूल की गई है। तो हो सकता है कि इससे थोड़ा जो है इलेक्शंस में फ़ायदा हो, इसलिए भी ये कंडक्ट किया गया हो। ताइवान जो है वो यूनाइटेड नेशन से बाहर हो गया था नाइनटीन सेवेंटी वन में और उसके बाद जो उसका ऑब्जर्वर स्टेटस था स्टेटस था डब्ल्यू एच ओ में उसको भी हटा दिया गया था। ताइवान को प्रेस किया गया कि ताइवान ने काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है कोविड नाइन्टीन को, क्योंकि ताइवान में सिर्फ चार सौ अड़तीस केसेस जो हैं वो रिकॉर्ड किए गए थे। ताइवान की आप लोकेशन देख सकते हैं यहाँ पे, this is Taiwan. ये जो है चाइना का जो मेनलैंड है और जो फिलीपींस का मेनलैंड है, इन दोनों के बीच में ये लाई करता है, ठीक है। और जो जापान है इसके नॉर्थ ईस्ट में है, ठीक है, इसके जो नॉर्थ ईस्ट में इधर कहीं जापान लोकेटेड है। एंड इसकी जो कैपिटल है वो तैपेई है और ये यूनाइटेड नेशंस का मेंबर नहीं है, ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। अच्छा, इसमें आप मैप में येलो सी को भी देख लीजिए, ये लोकेशन है येलो सी की, क्योंकि अगली न्यूज़ उसी से रिलेटेड है। ठीक है, येलो सी कहाँ पर लोकेटेड है? ये ये जो कोरियन पेनिनसुला है और जो चाइनीज मेनलैंड है इसके बीच में ये स्थित है येलो सी। पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। U S envoy to U N has recently held a meeting with a top official of which of the following countries? संयुक्त राष्ट्र में अमेरिकी दूत ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश के शीर्ष अधिकारी के साथ बैठक की है? Israel, Taiwan, Kosovo and Cyprus. क्या होगा इसका सही answer? The correct answer is option B, that is Taiwan. Next is China launched nine satellites from a ship in Yellow Sea. तो चीन ने पीले सागर में एक जहाज से नौ उपग्रह लॉन्च किए। And this is the second sea based launch mission and first commercial launch of a rocket from a platform in sea. तो इस समुद्र में दूसरे प्लेटफॉर्म पर लॉन्च होने वाले मिशन और रॉकेट का पहला व्यावसायिक प्रक्षेपण है। Long March eleven H Y two was launch from Debo three. तो ये जो सैटेलाइट है, जो सैटेलाइट लॉन्च की गई हैं नाइन सैटेलाइट्स, तो उनको देबो थ्री के द्वारा जो है देबो थ्री से उनको लॉन्च किया गया। And the launch satellites belong to Jilin one high resolution earth observation satellite. तो ये जो है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स हैं। And earlier optical remote sensing satellite Jilin one Gaofen O two C could not reach its orbit. इससे पहले जो गोफिन ओ टू सी जो है लॉन्च की गई थी रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट, वो अब जो है कक्ष में नहीं पहुंच पाई थी। येलो सी की बात करें हम, यहाँ पे हम फिर से देख लेते हैं येलो सी की लोकेशन ये है, ये वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में सिचुएटेड है और चाइना और कोरियन पेनिनसुला के बीच में लाई कर रहा है। और येलो रिवर जो है वो चाइना से फ्लो होकर येलो सी में जाकर मिलती है। ठीक है, चलिए हम लोग आगे चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following countries has recently launched nine satellites from a ship in the Yellow Sea? हाल ही में निम्न में से किस देश ने पीले सागर में एक जहाज के नौ उपग्रह लॉन्च किए हैं जहाज से? North Korea, South Korea, Japan and China. जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? ऑप्शन डी होगा, that is China. Next is Ayurvedic specialist P R Krishna Kumar, उनकी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण मृत्यु हो गई। He was the managing director of Arya Vaidya Pharmacy Coimbatore Limited. और इसके साथ साथ उन्होंने ए वी पी रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की और उनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया। दो हज़ार सोलह में उनको धन्वंतरी पुरस्कार दिया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा for his contribution to Ayurveda education, health and community services. And साथ साथ उन्होंने आयुष प्रोटोकॉल के प्रिपरेशन में भी जो है कंट्रीब्यूशन दिया। और पी एम मोदी ने कुछ ही समय पहले कोविड नाइन्टीन के मैनेजमेंट में जो भी आयुर्वेद का जो भी संभावनाएं हो सकती हैं उस पर चर्चा की थी कृष्ण कुमार के साथ।
Krishna Kumar ने first ever clinical research in traditional medicine under W H O and I C M R partnership जो है वो स्टार्ट किया to study the efficacy of Ayurvedic medicine in the treatment of rheumatoid arthritis. तो जो रूमेटॉइड गठिया है उसके आयुर्वेदिक उपचार की प्रभावकारिता का अध्ययन करने के लिए डब्ल्यू एच ओ और आई सी एम आर साझेदारी के तहत पारंपरिक दवाओं में पहले नैदानिक अनुसंधान उन्होंने शुरू किया था। तो काफ़ी फेमस है वो आयुर्वेदिक की फील्ड में। क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the name of Ayurvedic specialist who recently died due to COVID nineteen? उन आयुर्वेदिक विशेषज्ञ का क्या नाम है जिनकी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण मृत्यु हो गई? Rajagopalan Krishnan, P R Krishna Kumar, Krishna Chandra Chunekar and Devendra Triguna. तो क्या होगा इसका सही answer? The correct answer is option B, that is P R Krishna Kumar. Next is stroke risk higher in A F I B patients exposed to air pollution. तो एक स्टडी में ये पता चला है कि वायु प्रदूषण के संपर्क में आने से आलिंद विकम्पन के रोगियों को स्ट्रोक का खतरा अधिक हो सकता है, यानी कि आर्टेरियल फेब्रिलेशन के जो पेशेंट्स हैं उनमें जो स्ट्रोक का रिस्क है वो बढ़ सकता है due to being expose to air pollution. और ये देखा गया कि जो स्ट्रोक रिस्क है वो ज़्यादा पोल्यूशन में रहने वालों में ज़्यादा है और ऑफ कोर्स जो कम पोल्यूशन में है उनमें स्ट्रोक का रिस्क कम रहेगा। आर्टेरियल फेब्रिलेशन क्या है, आलिंद विकम्पन क्या है? ये एक विकार है जिसमें आलिंद जो एट्रियम है वो अनियमित रूप से धड़कता है, यानी कि जो हृदय का ऊपरी कक्ष है और जो निचला कक्ष है, आपको ये तो पता ही है कि चार चैम्बर्स होते हैं हार्ट में, तो जो ऊपर के कक्ष हैं और जो नीचे वाला कक्ष है वो एक साथ नहीं धड़कते हैं। तो इस तरह का जो इरेगुलरिटी होती है उसको जो है आर्टेरियल, इस कंडीशन को आर्टेरियल फेब्रिलेशन कहते हैं। ये एक डिसऑर्डर है, इसके जो कॉजेज हैं उनका पता नहीं चल पाया है अभी तक, जो एग्जैक्ट कॉजेज हैं यहाँ पे। हार्ट की हम बात करें तो एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है which is made up of cardiac muscles, और इसकी जो कार्डियक मसल्स होती हैं वो इनवॉलेंट्री मसल्स होती हैं, अनैच्छिक पेशियां होती हैं। इसके चार चैम्बर्स होते हैं जिसमें से जो अपर चैम्बर्स होते हैं, ठीक है, ये जो दो अपर चैम्बर्स हैं इनको एट्रिया कहते हैं या फिर आलिंद के रूप में जाना जाता है, और जो निचले कक्ष हैं इनको वेंट्रिकल्स कहते हैं या फिर हम इनको निलय के रूप से जानते हैं। जो एट्रिया की जो वॉल्स हैं वो थिन होती हैं इन कंपेयर टू वेंट्रिकल्स। आप देख रहे होंगे ये वेंट्रिकल्स की जो वॉल है ये काफ़ी मोटी है इन कंपैरिजन टू एट्रिया। और एवरेज में जो है औसतन हम बात करें तो ह्यूमन हार्ट जो होता है वो सेवेंटी टू टाइम्स बीट करता है एक मिनट में, यानी कि एक मिनट में सत्तर बार जो है ह्यूमन हार्ट जो है वो बीट करता है।
क्वेश्चन देख लेते हैं। Atrial fibrillation is the disorder in which आलिंद विकंपन एक विकार है जिसमें इरेगुलर बीटिंग ऑफ आर्टरी अकर, आलिंद की अनियमित धड़कन होती है। Irregular beating of ventricles occur, निलय की अनियमित धड़कन होती है। Irregular beating of atria and ventricle occur, आलिंद और निलय की अनियमित धड़कन होती है। And clogging of atria occurs, आलिंद जाम हो जाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? ध्यान से पढ़िए इसको। The correct answer is option A, that is irregular beating of atria इसमें होता है। Next is international equal pay day पहली बार सेलिब्रेट हुआ on eighteen September two thousand twenty and ये जो डे है ये हाईलाइट करता है एफर्ट्स को to achieve equal pay for equal work, क्योंकि काफ़ी टाइम से ये सभी लोग जो एफर्ट कर रहे हैं हर लेवल पे कि जो समान काम के लिए समान वेतन दिया जाना चाहिए। और इसी के चलते पंद्रह नवंबर दो हज़ार उन्नीस को यू एन जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया, एक संकल्प अपनाया कि अठारह सितंबर को इंटरनेशनल इक्वल पे डे मनाया जाएगा। अब इससे जुड़े कुछ हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, ठीक है। इक्वल पे डे की अगर हम बात करें तो सबसे पहला है जेंडर इक्वालिटी, यानी कि लिंग समानता, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है यूजुअली महिलाओं को कम सैलरी दी जाती है इक्वल काम के लिए, तो यहाँ पर उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फाइव जो है वो जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करता है कि हर क्षेत्र में जो है लिंग समानता होनी चाहिए, गर्ल्स और विमेन को प्रमोट किया जाना चाहिए, उनका एम्पावरमेंट किया जाना चाहिए। इसके अलावा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एट जो है वो इंक्लूसिव और सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ, एम्प्लॉयमेंट और डिसेंट वर्क फॉर ऑल की बात करता है, तो ये भी इसी से जुड़ा हुआ है। इस वर्ष इसकी थीम थी building back a future better future of work by ensuring pay equity, तो वेतन इक्विटी सुनिश्चित करके काम का बेहतर भविष्य बनाना इस वर्ष की इसकी थीम थी। एंड इससे रिलेटेड हम कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं। जो महिलाएं हैं वो पुरुषों द्वारा अर्जित प्रत्येक डॉलर के लिए केवल सतहत्तर सेंट कमाती हैं, जो पुरुषों और महिलाओं के बीच आय असमानता का जीवन काल बनाती है। और अगर इसी तरह से चलता रहा तो कम से कम लगभग तीन सौ साल लगेंगे इस गैप को कम करने के लिए। और जो विमेन है वो मोस्टली लो पेड जॉब्स में कंसंट्रेटेड है या फिर लो स्किल वर्क में उनको जो है लिया जाता है, और जहाँ पर उनकी जो जॉब सिक्योरिटी है वो बहुत ही ज़्यादा कम होती है, हाई जॉब इनसिक्योरिटी होती है, और साथ ही साथ जो भी डिसीजन मेकिंग रोल्स होते हैं उसमें उनका अंडर रिप्रेजेंटेशन देखा गया है। साथ ही जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, जिसमें भी सबसे ज़्यादा कौन है, ज़्यादातर उसमें महिलाएं हैं। अब बात करते हैं हम रिटायरमेंट एज की, तो रिटायरमेंट एज में जो पैंसठ परसेंट से भी ज़्यादा जो लोग हैं जिनको रेगुलर पेंशन नहीं मिलती है उसमें महिलाएं हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा गैप है, तो इस गैप को कम किया जाना चाहिए, इसीलिए ये दिवस मनाया जाता है। भारत की हम लोग बात करें तो इंडिया ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रोविजन दिया है under the directive principles of state policy, जिसमें आर्टिकल थर्टी नाइन डी में कहा गया है कि state shall direct its policy towards securing that there is equal pay for equal work for both men and women. तो उसमें कहा गया कि राज्य अपनी नीति को यह सुनिश्चित करने के लिए निर्देशित करेगा कि महिलाओं और पुरुषों दोनों के लिए समान काम के लिए समान वेतन हो। ठीक है, तो ये आर्टिकल थर्टी नाइन डी से रिलेटेड है। तो देखिए, किसी भी चीज़ को आप पढ़ रहे हैं तो उसको हर लेवल पे देखिए और हर चीज़ से उसको रिलेट करने की कोशिश करिए, तो आप उस चीज़ को कभी नहीं भूलेंगे। चलिए हम लोग इससे जुड़ा प्रश्न देख लेते हैं। What is the theme for the first international equal pay day being celebrated on eighteen September two thousand twenty? अठारह सितंबर दो हज़ार बीस को मनाए जाने वाले पहले अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस के लिए विषय क्या है? Ensuring global gender equality and equal pay, वैश्विक लैंगिक समानता और समान वेतन सुनिश्चित करना। Building back a future of work by ensuring pay equity, वेतन इक्विटी सुनिश्चित करके काम को बेहतर भविष्य बनाना। Providing employment and equal pay to the whole world, पूरी दुनिया को रोजगार और समान वेतन प्रदान करना। Promoting sustainable human development and equal pay, स्थायी मानव विकास और समान वेतन को बढ़ावा देना। तो क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। So correct answer will be option B. ठीक है, सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर जो भी daily current affairs हैं वो पढ़ लिए हैं, उससे जुड़े प्रश्न भी देख लिए हैं। आपको ये सेशन कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और कोई भी आपको डाउट है या कोई भी सजेशन है आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। यूं ही हमारे साथ जुड़े रहिए, तैयारी करते रहिए। All the best, thank you so much.